हेलो जी, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना YouTube channel all in one Raju Kumar Singh. आज मैं आपको नीतीश कुमार के बारे में बतलाऊँगा। नीतीश कुमार का परिचय किसी का मोहताज नहीं है। नीतीश कुमार बिहार के सबसे स्वच्छ और ईमानदार नेताओं में जाने जाते हैं। नीतीश कुमार बिहार ही नहीं, भारत भर में लोकप्रिय नेता हैं। नीतीश कुमार का जन्म हरमनत कल्याण बीघा में हुआ था। उनका जन्म एक मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को बख्तियारपुर, नालंदा, बिहार में हुआ। नीतीश कुमार के पिता रामलखन सिंह और माता का नाम परमेश्वरी देवी है। उनके पिता एक स्वतंत्रता सेनानी थे। उनके पिता आधुनिक बिहार के संस्थापकों में से एक थे। उनके पिता एक महान गांधीवादी विभूति अनुग्रह नारायण सिन्हा के काफ़ी करीब थे। उनके पिता एक आयुर्वेद चिकित्सक थे। उन्हें उन्नीस सौ बहत्तर में बिहार कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त प्राप्त हुई। Bihar college college of engineering अब एनआईटी यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के नाम से जाना जाता है। वे उन्नीस सौ चौहत्तर एवं उन्नीस सौ सतहत्तर के जयप्रकाश नारायण के संपूर्ण क्रांति आंदोलन में शामिल रहे। वे महान समाज सेवी एवं राजनेता सत्येंद्र नारायण सिन्हा के काफ़ी करीब थे। वे पहली बार विधानसभा के लिए उन्नीस सौ पचासी में चुने गए थे। उन्नीस सौ नवासी में वे युवा लोक दल के अध्यक्ष बने। उन्नीस सौ नवासी में उन्हें बिहार में जनता दल का सचिव भी चुना गया। उन्नीस सौ नवासी में नौवें लोकसभा के सदस्य चुने गए नीतीश कुमार जी। उन्नीस सौ नब्बे में पहली बार वे केंद्रीय मंत्रिमंडल में बतौर कृषि मंत्री, कृषि राज्य मंत्री चुने गए। उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यानवे में वे एक बार फिर लोकसभा के लिए चुने गए और उन्हें इस बार जनता दल का राष्ट्रीय सचिव चुना गया। वे संसद में जनता दल के उपनेता भी चुने गए। उन्नीस सौ इक्यानवे और 2000 में उन्होंने बाढ़ लोकसभा क्षेत्र का नेतृत्व किया। उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में कुछ समय के लिए वे केंद्रीय रेल एवं भूतल परिवहन मंत्री भी रहे। अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई रेल दुर्घटना के कारण उन्होंने अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। नीतीश कुमार कहते हैं कि मुझे लोकनायक जयप्रकाश नारायण, छोटे साहब सत्येंद्र नारायण सिन्हा और जननायक कर्पूरी ठाकुर के चरणों में जाने और सीखने का मौका मिला। सन 2000 ईस्वी में वो बिहार के मुख्यमंत्री बने, लेकिन उन्हें सिर्फ सात दिनों में त्यागपत्र देना पड़ा। साल 2000 में ही वे फिर से केंद्रीय मंत्रिमंडल में कृषि मंत्री बने। मई 2001 से 2004 तक वे वाजपेयी सरकार में केंद्रीय रेल मंत्री रहे। 2004 के लोकसभा चुनाव में वे बाढ़ एवं नालंदा से अपना पर्चा भरा, पर बाढ़ लोकसभा सीट से वे हार गए। नवंबर 2005 में राष्ट्रीय जनता दल का बिहार में 15 साल पुरानी सत्ता को नीतीश कुमार जी उखाड़ फेंके। नवंबर 2005 में वे बिहार के मुख्यमंत्री बने। सन 2010 ईस्वी में बिहार के विधानसभा चुनाव में अपनी सरकार द्वारा किए गए विकास कार्यों के आधार पर वे भारी बहुमत से अपने गठबंधन को जीत दिलाने में सफल रहे। सन 2010 में वे फिर से मुख्यमंत्री बने फिर और उसके बाद वे विकास पुरुष के रूप में जाने जाने लगे। वे देश के ईमानदार एवं स्वच्छ छवि के मुख्यमंत्री के रूप में जाने जाते हैं। 2014 के चुनाव में अपनी पार्टी के संसदीय चुनाव में खराब प्रदर्शन के चलते उन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। उसके बाद जीतन राम मांझी बिहार के मुख्यमंत्री बने। हालांकि वह बिहार में राजनीतिक संकट से फरवरी 2015 में कार्यालय लौट आए। नवंबर 2015 में वे आरजेडी यानी राष्ट्रीय जनता दल के सहयोग से चुनाव जीतने में सफल रहे। आरजेडी को सबसे ज़्यादा इक्यासी सीट मिली थी। 10 अप्रैल 2016 को अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में वे निर्वाचित हुए। 2019 के आगामी चुनाव में कई राजनेता उन्हें प्रधानमंत्री पद के लिए दावेदार मानते हैं।
26 जुलाई 2017 को आरजेडी से मतभेद के कारण फिर से इस्तीफा दे दिए। उसके बाद वे एनडीए में शामिल हो गए। आरजेडी से इस्तीफा देने के कारण यह था कि उप मुख्यमंत्री और लालू प्रसाद यादव के पुत्र तेजस्वी यादव का सीबीआई द्वारा केस सीबीआई द्वारा एफआईआर में नामकरण। अभी वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री हैं और बीजेपी यानी एनडीए के साथ सरकार बना रहे हैं और सुशील कुमार मोदी उनके साथ उप मुख्यमंत्री हैं। नीतीश कुमार ने अपने कार्यकाल में शराबबंदी, दहेज प्रथा पर काफ़ी शिकंजा कसा है, जो अच्छी ही नहीं बहुत अच्छी पहल है। शराब और दहेज दोनों ही समाज के लिए अभिशाप है। सात निश्चय योजना अभी नीतीश कुमार जी चला रहे हैं। हर घर नल योजना को भी उन्होंने कार्यान्वित किया। उनके कार्यकाल में बिहार की साक्षरता काफ़ी बढ़ी है। उनके कार्यकाल में बिहार काफ़ी विकसित और समृद्ध बना और बिहार एक नई ऊंचाइयों को छू रहा है। बिहार में उनके जैसा कोई भी नेता नहीं है जो उनकी जगह ले सके, इसलिए वह विकास पुरुष और स्वच्छ छवि वाले नेता के रूप में जाने जाते हैं। इस तरह आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि आपको हम इस तरह के और वीडियो उपलब्ध करा सकें। आपका मित्र राजू।